दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैंने हिंदी का पूरा का पूरा मॉडल पेपर आपको प्रोवाइड किया है। इसके बारे में एक एक पॉइंट जानेंगे, किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, कैसे आंसर देना है, ए टू जेड जानकारी मिलेगी। बस आप लोगों को पूरा वीडियो देखना है, जिससे आप लोगों को सारी जानकारी मेरे द्वारा प्रोवाइड की समझ में अच्छे से आ जाए। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। एक चीज़ मैं कहूँगा, वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखेंगे। अगर आपका एग्जाम आने वाले दिनों में है, यानी सेशन 2021 और 22 के सेशन में है, तब ध्यान में रखिएगा ये बात। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई एंड फ्रेश वीडियो में। आज बात करेंगे हिंदी मॉडल क्वेश्चन के बारे में। जो भी बीए के छात्र हैं जिनका सब्जेक्ट हिंदी, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस वीडियो में हम आप बात आपको बताने वाले हैं, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग बहुत सारे बदलाव हुए हैं और क्या-क्या बदलाव हुए इसके बारे में मैंने आप लोगों को I hope काफ़ी काफ़ी बताया भी है। और भी अपडेट आएंगे तो हम आपको और भी जानकारी देंगे। आप सभी को मालूम है कि जो नई शिक्षा नीति आई उसमें दो प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक ऑब्जेक्टिव होंगे और एक होंगे सब्जेक्टिव, यानी कि एक रिटन एग्जाम होगा, एक आप लोगों को ऑप्शन होंगे, उसमें टिक करना होगा। तो ये रूल्स सभी यूनिवर्सिटियों में अलग-अलग हैं। कहीं पर फर्स्ट ईयर वालों में तो खासकर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे कई यूनिवर्सिटियों में, और अदर यानी कि सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर वालों में तो वहाँ पर सब्जेक्टिव ही क्वेश्चन आएंगे। ये आप लोग ध्यान में रखिएगा। हालांकि कई यूनिवर्सिटी में कुछ कुछ चेंजेस हो सकते हैं। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे सारे सब्जेक्टिव यानी कि लघु उत्तरीय, अति लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय और व्याख्यान जो क्वेश्चन आते हैं उसके बारे में। चलिए बढ़ते हैं। ये जो वीडियो है वो BA first year, second year, third year तीनों ईयर वाले छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि व्याख्या प्रश्न लगभग सिमिलरिटी ही रहती है सभी में, ठीक है। तो ध्यान से समझेंगे, ठीक है, जिनका भी एग्जाम है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मैंने पूरा का पूरा हिंदी का जो भी मॉडल पेपर वो आपके सामने रख दिया। ये सारे क्वेश्चन पिछले प्रीवियस ईयरों में पूछे गए थे, आप लोग खुद ही देख सकते हैं। आपके सामने पूरा मॉडल पेपर मैंने पिछले साल का रख दिया है। चलिए बढ़ते हैं। इसमें लिखा कि बे फर्स्ट पेपर है, ये बी थर्ड ईयर का फर्स्ट पेपर है। हालांकि सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप फर्स्ट ईयर के हो, चाहे सेकेंड ईयर के हो, चाहे थर्ड ईयर के हो। तो इसमें क्या लिखा है पहले तो आप लोग देख लीजिए। यहाँ पर लिखा है मैक्सिमम 50 मार्क, क्योंकि जो पूर्णांक है 50 मार्क का है। हालांकि अलग-अलग यूनिवर्सिटी में कहीं पर 100 का हो सकता है, कहीं पर 50 का हो सकता है, सबके नियम कानून अलग है, लेकिन उस पर मैटर कोई नहीं रखता है, मैटर नहीं रखता है, क्योंकि आप लोगों को सिर्फ क्वेश्चन से मतलब है, ठीक है। मार्क्स आप लोगों को खुद ही पता चल जाएंगे जब आप लोगों के एग्जाम होंगे, ठीक है। और आप लोगों को टाइम मिलेगा 3 घंटे का, कहीं कहीं पर 2.5 का भी हो सकता है, कहीं कहीं पर, पर 3 का हो सकता है, ये डिपेंड करता है यूनिवर्सिटी के ऊपर, ठीक है। और लिखा है कि सभी खंडों के प्रश्न अनिवार्य है। इसमें खंड आ भाषा में प्रश्न दिए गए हैं। तो इसमें आप लोग पहला जो खंड आ है इसमें सारे क्वेश्चन लघु उत्तरीय बेस पे पूछे गए हैं, लघु उत्तरीय बेस पे पूछे गए। इसमें लिखा है कि सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न 3 अंकों का है।
यानी कि जो A B C D E F ये जो सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, इन सभी का आप लोगों का आंसर लिखना है। कम कम से कम आप लोगों को 100 वर्ड से अबव यानी 100 वर्ड से ज़्यादा ही लिखने हैं, क्योंकि ये लघु उत्तरीय क्वेश्चन है, ये ध्यान में रखिएगा। हंड्रेड से तो कम होने ही नहीं चाहिए, ये आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। सभी के अंक आप लोगों को इसके सामने निर्धारित किए, सभी एक दो तीन चार पाँच छः क्वेश्चन है, छः अगर आप करेंगे तो आप लोगों को अट्ठारह नंबर इसमें मिलेंगे, यानी एक क्वेश्चन के तीन नंबर मिलेंगे। पहला क्वेश्चन है कि अज्ञेय, हम पढ़ेंगे कि अज्ञेय के प्रकृति चित्रण की विशेषताएं संक्षेप में बताइए। तो आप सब, आप सभी को मालूम ही है इसके बारे में कि अज्ञेय कौन है। मैं आपको बता दूं, इनका एक सर नेम है, यानी कि उपाधि मिली है अज्ञेय इनको। इनका पूरा नाम है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, इनका पूरा नाम है। तो आप लोग इनकी विशेषताओं में क्या लिखेंगे, इनका पूरा नाम पहले लिख देंगे कि हिंदी के प्रगतिवाद युग के प्रमुख कवि श्री सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की जो प्रमुख विशेषताएं हैं वो निम्नलिखित हैं। उसके बाद इनकी जो प्रमुख विशेषताएं हैं, किस में इन्होंने ज़्यादा योगदान दिया है, किसके बारे में इन्होंने बताया है, क्या इनकी पाठ्यक्रम है, उसी के बारे में सौ वर्ड से अबव यानी सौ वर्ड के से कम नहीं होने चाहिए, ऊपर ही होनी चाहिए। इतने में आप लोगों को इनका आंसर लिखना है, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। ओके, डिटेल में आप लोगों को जो इनका आंसर है वो आप लोगों को गूगल पे मिल जाएगा, या क्वेश्चन बैंक या बुक में आप लोग को जरूर मिल जाएंगे। हालांकि इन सभी का आंसर लाने में बहुत टाइम लगेगा और वीडियो बहुत ज़्यादा ही लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं आंसर नहीं बता रहा हूँ। टॉप क्वेश्चन बता रहा हूँ, उन सभी का आंसर ढूंढने का आपका काम है। कुछ मैं कर रहा हूँ, कुछ आप लोगों को करना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि बी नंबर लिखा कि कवि केदारनाथ अग्रवाल की काव्य प्रकृतियों पर प्रकाश डालिए। तो कवि केदारनाथ अग्रवाल जी हैं, उनकी जो काव्य प्रवृत्तियां हैं, ठीक है, काव्य उनकी बहुत सारी प्रवृत्तियां होंगी, उसमें काव्य भाषा आ जाएगी, ठीक है, काव्य कृतियां आ जाएंगी, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो उसके बारे में आप लोगों को थोड़ा संक्षेप में या फिर आप कह सकते हैं डिटेल में, यानी कि ज़्यादा डिटेल में तो नहीं कहूँगा मैं, सौ वर्ड से कम नहीं होने चाहिए, आप लोग ध्यान में रखिएगा, तब आप लोगों को तीन नंबर पूरे मिलेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन हो गया। अगला क्वेश्चन है सी नंबर कि दुष्यंत कुमार की गजलों में जीवन का भोगा हुआ यथार्थ व्यंजित है, स्पष्ट कीजिए। तो ये जो और ये है शब्दार्थ आप कह सकते हैं या फिर आप कह सकते हैं कि ये, अ, सेंटेंस है, इसका आप लोगों को स्पष्ट करना है, ठीक है, इसके बारे में। अगला क्वेश्चन है कि त्रिलोचन की काव्य संवेदना पर प्रकाश डालिए। तो जो त्रिलोचन जी हैं उनके जो काव्य संवेदन है उसके बारे में आप लोगों को लिखना है। ओके, अगला क्वेश्चन है कि पछाड़ दिया मेरे आस्तिक ने कविता के माध्यम से कवि का क्या आशय है, स्पष्ट कीजिए। पछाड़ दिया मेरे आस्तिक ने, ठीक है, एक कविता है, इस कविता के माध्यम से कवि का क्या आशय है, उन्होंने क्यों ये कविता लिखी, उसके बारे में कवि ने क्या बताया है, पछाड़ दिया मेरे आस्तिक ने, उसी के बारे में आप लोगों को लिखना है। ये आप लोगों को बुक में या क्वेश्चन बैंक में मिल जाएगा।
अगला क्वेश्चन है कि आलोक धनवा का समकालीन कविता में स्थान निरूपित कीजिए। तो आलोक धनवा का जो समकालीन कविता में क्या स्थान उन्होंने निरूपित किया उसके बारे में आप लोगों को लिखना है। ये आंसर आप लोगों को वहीं मिलेगा जो मैंने ऊपर बताया, यानी कि बुक या गूगल पे। अब खंड आ जाता है बा। अब खंड बा में ये देखिए पैटर्न देख लीजिए, एग्जाम का पैटर्न आप लोग क्वेश्चन कैसे आएंगे। अगला है कि खंड बा है कि व्याख्या, ठीक है, व्याख्यात्मक प्रश्न, यानी कि इन सभी क्वेश्चनों के संदर्भ सहित प्रसंग सहित व्याख्या करनी है। यहाँ पर साफ साफ लिखा है प्रत्येक आठ, इसका मतलब है ये क्वेश्चन पढ़ लीजिए समझ में आ जाएगा। लिखा है कि निम्नलिखित पद्यांशों में से किन्हीं दो की संदर्भ एवं प्रसंग सहित व्याख्या कीजिए। ठीक है, यानी कि ये कम से कम चार, इसमें चार आप कह सकते हैं कि चार पद्यांश दिए गए हैं। ठीक है, तो चार पद्यांशों में से किन्हीं दो पद्यांश की आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करनी है, जिसमें से पर पद्यांश के लिए आठ नंबर दिए जाएंगे। तो दो पद्यांश को आप लोगों को इसके पद्यांश के संदर्भ सहित व्याख्या करनी है। इसके लिए आप लोगों को सोलह नंबर मिलेंगे अगर आप दोनों करेंगे तो। ओके, पढ़ते हैं क्या लिखा है कि अंधेरी रात जागते शिशु की तरह मुस्कुरा उठे, दिन को एक आलोक द्वार जिससे मुझे जाना है, समय मेरा रथ और उल्लास मेरा घोड़ा, मेरा जीवन घास की पत्ती से झूलती हुई एक आईनी बूंद, सूर्य की पहली किरण से जगमगा उठे और स्वयं किरणें विकृत करने लगे। मेरा कर्म गले का जुआ नहीं, वो ज्योति हुई भूमि बन जाए जिसमें मुझे नया बीज बोना है। तो इसी मैं ये नहीं कहूँगा कि यही इस बार भी क्वेश्चन यही कि जो पद्यांश है इस बार भी यही रिपीट हो जाएगा, इसी से रिलेटेड इसी प्रकार के पूछे जाएंगे इस बार भी पद्यांश। ठीक है, ये मत भरोसे रखिएगा कि इसका आंसर ढूंढ के और इसी के बारे में हम इसकी संदर्भ सहित व्याख्या कर देंगे तो हमें पूरा नंबर मिल जाएगा। तो इस आप लोग इसमें मत रहिएगा। ठीक है, इसी तरह के आएंगे वो आप लोगों को टॉप लेवल के जो भी हैं वो आप लोगों को पढ़ने, हालांकि आने वाले दिनों में हम वो भी बताएंगे कौन से टॉप लेवल के पद्यांश हैं, लेकिन ये भी पढ़ लेंगे तो हो सकता है रिपीट हो जाए। तो आपको मैं बता दूं कि पहले आप लोगों को संदर्भ लिखना है, तो संदर्भ किस तरह लिखना है ये भी मैं आप लोगों को बता दूं। तो संदर्भ पहले हम यहाँ पर आप लोग को हेडिंग डालनी है संदर्भ, ठीक, पहले संदर्भ होगा आप लोगों का जब ये पद्यांश मिलेगा। ओके, तो इसमें आप लोगों को संदर्भ में लिखना है कि प्रस्तुत पंक्तियां, एग्जाम्पल के थ्रू मैं आप लोगों के एक कवि को लेकर बता रहा हूं, एक कवि को लेकर और उनकी कृति को लेकर बता दे रहा हूं एग्जाम्पल के थ्रू, ठीक है, इसका नहीं है लेकिन, ठीक है, एक एग्जाम्पल के थ्रू। तो आप लोगों को संदर्भ में लिखना है जो भी कवि रहे या फिर जो भी लेसन है उसके बारे में लिखना कि लिखना है कि प्रस्तुत पंक्तियां या प्रस्तुत पद्यांश, ठीक है, प्रस्तुत पद्यांश, हाँ ठीक है, प्रस्तुत पंक्तियाँ या पद्यांश सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्सल्य या फिर यहाँ पर आप लोग त्रिलोचन किसी को भी ले सकते हैं, किसी भी कवि को जिसका ये पद्यांश हो। प्रस्तुत पंक्तियाँ सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्सल्य अज्ञेय जी द्वारा विरचित या फिर उद्धृत एक बूंद, ठीक है, एक बूंद सहसा उडली, ठीक है, एक बूंद सहसा उछली शीर्षक कविता से उद्धृत की गई है, या फिर आप कह सकते हैं एक बूंद सहसा उछली पद्यांश से संकलित किया गया है, जिसके बारे में आप, सॉरी फिर से मैं आप लोगों को पढ़ देता हूँ, थोड़ा रॉन्ग हो गया यहाँ पर बोलने में। इसमें आप लोगों को लिख देना है कि प्रस्तुत पंक्तियाँ सच्चिदानंद, हीरानंद, वासन अज्ञेय जी द्वारा, ठीक है, विरचित या फिर आप उद्धृत भी कह ले सकते हैं, एक बूंद सहसा उछली शीर्षक कविता से उद्धृत की गई है। ये आप लोगों को संदर्भ लिख देना। हालांकि जब हाई स्कूल और इंटर में जब संदर्भ लिखे जाते थे तो वहाँ पर उसका कुछ और ही थोड़ा डिटेल में लिखता था, वहाँ का भी मैं आप लोगों को हाई स्कूल इंटर वाला भी बोल देता हूँ। ठीक वहाँ पर होता था कि प्रस्तुत पाठ्यक्रम हमारे पुस्तक जिसके जो भी है पुस्तक के नाम, ठीक है, उससे उद्धृत लिया गया है, जिसके रचयिता श्री रसखान जी या तुलसीदास जी हैं, ठीक है, इस तरह लिखा जाता था। ओके, हालांकि अब जैसे जैसे कि लेवल चेंज होता है, आप लोग ग्रेजुएशन में पहुंच गए हैं, यानी कि ग्रेजुएशन कर रहे हैं, बीए कर रहे हैं, तो उसमें ऐसे ही लिखा जाएगा, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। हालांकि संदर्भ आप सभी को गूगल पे सर्च कर लेंगे, एग्जाम्पल मिल जाएगा आप लोगों को, उसके लिए टेंशन लेने की कोई आवश्यकता नहीं, लेकिन मैंने बोल दिया। और प्रसंग आप लोगों को क्या लिखना है, प्रसंग में ये लिखना है कि जो पद्यांश दिया गया है या फिर जो भी पंक्ति दी गई है उसमें किसके बारे में बताया गया है, वही आप लोगों को डेढ़ से दो लाइन में लिख देना है बस। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू मैं बता दूं कि इन पंक्तियों में कवि ने, ठीक है, इन कवि इन पंक्तियों में कवि ने ब्रह्मा तथा उससे जीव की उत्पत्ति का प्रतिपादन अद्वैत प्रदर्शन के अनुसार किया है, ठीक है, बस यही आप लोगों को लिखना है आप लोगों के प्रसंग में, ठीक है। और व्याख्या जो भी आप लोग की ये पद्यांश या फिर आपकी जो पंक्ति या फिर जो कविता रहेगी उसी के बारे में आप लोगों को अंधेरी रात जागते सूरज की तरह मुस्कुरा उठे, बस लिखना है कि अंधेरी रात में जो बालक था वो मुस्कुरा के उठ पड़ा, इसी के बारे में थोड़ा डिटेल में लिख देना है। हालांकि आप लोग सर्च करेंगे तो मिल जाएगा, ठीक है, व्याख्या इस तरह हो जाएगी। इसी तरह खा नंबर है कि धूल धूसर तुम्हारे से गात छोड़ कर तालाब मेरी, ठीक है, झोपड़ी में खिल रहे जलजात। तो ये सारे हैं इनके ऑप्शन, यानी कि दो करने, एक दो हो गया, ठीक है। अगला जो है वो यहाँ पर मिल जाएगा घ नंबर, घ नंबर, तो इसमें चार है जिसमें से आप लोगों को दो को करना है। अगला खंड आ जाएगा जिसका नाम है साखंड, ओके।
खा जो खंड नंबर सा है, इसमें दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन पूछे गए हैं। दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन में आप लोगों को चार क्वेश्चन देखने को मिल रहे होंगे, एक, दो, तीन, चार। तो चार में आप लोगों को यहाँ पर बताया है कि दो के प्रश्न दे, दो प्रश्न यानी कि दो प्रश्न हैं, उनके उत्तर देना है बस। यानी कि चार ऑप्शनों में से जिनके बारे में आप लोगों को अच्छे से जानकारी है, अच्छे से आप लोग लिख सकते हैं, वही दो आप लोग सिलेक्ट करेंगे, जिसके लिए आपको प्रत्येक प्रश्न के लिए आप लोगों को आठ नंबर मिलेंगे, यानी दो प्रश्न हैं तो इसके लिए आप लोगों को आंसर करेंगे दोनों का तो सोलह नंबर आपको मिल जाएंगे। ओके, तो पहला क्वेश्चन है कि अज्ञेय के काव्य सौंदर्य पर प्रकाश डालते हुए प्रयोगवादी कविता में स्थान निरूपित कीजिए। अगला क्वेश्चन है कि नागार्जुन की कविता के कथ्य एवं शिल्पगत सौंदर्य का निर्णय कीजिए। गीत फरोश कविता में आज की कवि एवं काव्य मर्मज्ञों पर प्यार भरी चुटकी है, इस कथन का सोदाहरण प्रमाणित कीजिए। और अगला क्वेश्चन है कि मुक्त बोध की काव्य कला का वैभव बताइए। तो जिसका आप लोगों को आंसर अच्छे से मालूम हो वही आप लोगों को लिख देना है। ये सारे टॉप लेवल के क्वेश्चन हैं चार, इसमें से मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि एक ना एक क्वेश्चन आपको पूछे ही जाएंगे एग्जाम में। अज्ञेय नागार्जुन, अज्ञेय तो आप लोग खास कर याद कर लीजिए, अज्ञेय के बारे में पढ़ लीजिए, उनका जीवन परिचय, उनकी काव्य प्रवृत्तियाँ पढ़ लीजिए, और किस काल के कवि हैं और उन्होंने किस कविता के लिए ज़्यादा अपना समर्पण किया या फिर कौन सी कृति के लिए किया है। तो हंड्रेड परसेंट मैं कह सकता हूँ कि एक व्याख्या में और एक दीर्घ उत्तर में क्वेश्चन फंसना ही फंसना है, तो आपके सोलह नंबर क्लियर हो जाएंगे अज्ञेय से संबंधित, ये ध्यान में रखिएगा। अज्ञेय के से संबंधित आप डिटेल में पढ़ लेंगे। व्याख्या में आप लोग को ऊपर तो अच्छे लिख देना, बीच में आप लोग कुछ थोड़ा बहुत इधर शॉर्ट भी कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आप सभी को मालूम है। अगर आप लोग डिटेल में लिखेंगे बना बना के भी, मैं एक्चुअली जो आ, मैं बता रहा हूँ किसी भी स्टूडेंट को, सभी की बात नहीं कह रहा हूँ, लगभग नाइन्टी परसेंट में बात कर सकता हूँ कि सभी छात्र कुछ तो लिखते हैं, उसके बाद बना बना के ही लिखना पड़ता है उनको। तो आप लोग भी इसी पैटर्न को फॉलो करेंगे, कुछ लिखेंगे, उसके बाद बना बना के उनके बारे में पढ़े रहेंगे कवि के बारे में, तो आप बना बना के अच्छे से लिख सकते हैं उनके बारे में कि ये कवि कैसे हुए, कैसे का, कैसे ये अपने जीवन में इन्होंने इस कृति की रचना की, किसके माध्यम से की, इनके गुरु ने इनको क्या शिक्षा दी, कैसे हुआ, और इन्होंने किस कवि, किस कविता के लिए ज़्यादा इन्होंने अपनी प्रेरणा रखी, ये बहुत सारी चीज़ें इसमें हैं, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिएगा अज्ञेय जी को, ठीक है। तो ये सारा पूरा का पूरा मॉडल पेपर मैंने आपको प्रोवाइड किया। अगर आप ये चाहते हैं कि ये मैं Telegram चैनल पे डाल दूंगा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक है, उस पर डाल देंगे, तो आप लोग एक एक क्वेश्चन का आंसर ढूंढ लेंगे, तो आपका इस वीडियो से कुल मिला के अज्ञेय से संबंधित सोलह नंबर तो क्लियर ही हो जाएंगे, ठीक है। हालांकि ये डिपेंड करता है अलग अलग यूनिवर्सिटी के ऊपर, वहाँ पर कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और किस बेस में यानी किस पैटर्न में पूछे जाएंगे इस पर, ठीक है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव, बेशक कमेंट करके पूछे। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।